हुमारी प्रिती दिन की रोटी खारी क्रमका स्वागत आज का ध्यानाम्ष रभू से छिपना तब यहवा परमेश्वर ने पुकाद कर आदम से पूछा तु कहा है उत्पतिय ध्याई तीन पाद नौ मैंने अपने आंखे बंद कर ली और जो जोर से गिनने लगा मेरे तीसरे कक्षा के सहपाटियों ने शिपने के लिए जगा पोजने के लिए कमरे से बाहर निकल गए हार अलमारी पेटी और कोट्री को खंगालने के बाब भी जो अत्यादिक समय बीतने की तरह महसूस हो रहते और अभी भी अपने दोस्त को धूंद नहीं पा रही थी मुझे हास्यास पद लगा जब आकरकाप चत से लटके हुए पर्न पाउदे के गमले के पीछे से फूद कर बाहर आई केवन इसका सिर पाउदे से छिपा हुआ था उसके शरीर का बाखी हिस्सा पूरे समय दिकाई दे रहा था क्यूंकि परमेश्वर सरवज्ञानी है जब आदम और हवा अधन की वाटका में उससे चिपए वे हमेशा स्पस्ट दिकाई दे रहे थे उत्पती अध्याहितीं पद आठ लेकिन वे कोई बच्पन का खेल नहीं केल रहे थे वे उस पेड से खाकर जो परमेश्वर ने उन्हें कानी से मना किया था अपने अधर्म के बारे में आचानक जागरुखता और शर्म का अनभव कर रहे थे आदम और हवा परमेश्वर और उसके प्रेमपूर्ण प्रबंद से फिर गए जब उन्होंने उसके निर्देशों की अवहलना की हलाकि गुस्षे में उनसे अलग होने के बजाय उसने उनसे पूछा तुम कहा हो ऐसा नहीं है कि वह नहीं जानता ता कि वे कहा है परन्तु वह जानता ता कि वे उनके प्रदिझ उसके करना मईी चिंता को जाने पदनाौ मैं चीपी भी अपने मित्र को नहीं देख पा रही थी लेकिन परमेश्वर हमेशा हमें देखता है और हमें जानता है उसके लिए हम हमेशा स्पस्ट दुरुस्टी में होते हैं जैसे ही उसने आदमा और हवा को कुजा इश्व ने हमें डूंडा जब हम पापी ही थे हमारे लिए अपने प्रेम को प्रदर्शित करने के लिए क्रूस पर मारे गए रूम्यों अध्याई पांच पादा हमें अब चीपने की जरूरत नहीं है अपने का परमेश्वर से चीपने की कोशिश की है उसने आपको कैसे को जा है पिता परमेश्वर आपके प्रति गलतिया करने के बाओ जिन आपका मेरे लिए अपने प्रेम और देखबाल का प्रदर्शन करने के लिए धन्यवाद लेकर किर्स्टन होलबर्व बतीष बाओ जनुरी बिस्ण बाओ जनुरी बिस्ण बाओ धन्यवाद